10 साल बाद 9,866 चिटफंड पीड़ितों के खाते में आए 4.14 करोड़ रुपए, रकम पाकर खिले चेहरे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर एक नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, जिसमें आज हम उन पीड़ित निवेशकों की बात करने वाले हैं जिनके लिए आज खुशी का ठिकाना नहीं है और यह खुशी उन्हें चिटफंड कंपनी में डूबी रकम 10 साल बाद वापस मिलने पर मिली है। तो कौन सी है वह कंपनी जिसमें डूबा हुआ पैसा निवेशकों को पूरे 10 साल बाद मिला है और किसके कारण यह सब हुआ है, जानेंगे आज की हमारी इस वीडियो में। और यदि आपने इस खुशी की खबर जानने के बाद भी हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। जिसमें आज की यह खबर आई है रायपुर में, जहां पहली बार किसी चिटफंड कंपनी के फ्रॉड शिकार 9,866 लोगों के खाते में एक साथ 4.14 करोड़ रुपए डाले गए, जिसमें cm भूपेश बघेल ने देवयानी कंपनी में करीब 10 साल पहले रकम गंवाने वाले 9,866 पीड़ितों के खाते में शुक्रवार को यह रकम ट्रांसफर की। इससे पहले बिलासपुर, राजनांदगांव और धमतरी में भी कुछ पीड़ितों को जिला प्रशासन के द्वारा पैसे लौटाए गए हैं, लेकिन इतनी बड़ी संख्या में पीड़ितों को पहली बार रकम वापस दी गई। रकम ऑनलाइन ट्रांसफर करने के बाद सीएम पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह, नेता प्रतिपक्ष धर्मलाल कौशिक समेत कई भाजपा नेताओं पर बरसे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार डूबे पैसे लौटाने का काम कर रही है। नेहरू मेडिकल कॉलेज ऑडिटोरियम में शुक्रवार को आयोजित समारोह में मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पीड़ितों के खाते में रकम ट्रांसफर की। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ देश का इकलौता राज्य है जहां चिटफंड कंपनी में रकम गंवाने वालों को पैसे लौटाए जा रहे हैं। cm भूपेश बघेल ने कहा कि जब कुर्सी संभाली और चिटफंड कंपनियों के दस्तावेज मंगाए तो मंत्रालय में एक भी कंपनी के कागज नहीं मिले। चिटफंड कंपनियों की प्रॉपर्टी ढूंढ ढूंढ कर पहले उन्हें कुर्क किया, फिर नीलामी, जबकि भाजपा सरकार ने सभी कंपनियों को संरक्षण दिया था, जिसमें नेता डायरेक्टर के साथ मिलकर सारा खेल खेलते रहे। कांग्रेस की सरकार ने न केवल फ्रॉड कंपनियां बंद करवाई बल्कि उनके डायरेक्टर को भी जेल में भेज दिया गया। साथ ही मुख्यमंत्री ने चिटफंड कंपनियों के एजेंटों से कहा कि उनके खिलाफ एफआईआर वापस ली जा रही है, लेकिन एजेंटों के पास ऐसे सभी लोगों की सूची है जिन्होंने कंपनी में निवेश किया था। इन सभी लोगों के नाम के साथ साथ कंपनी की प्रॉपर्टी की भी जानकारी पुलिस और प्रशासन को दे, ताकि प्रॉपर्टी कुर्क कर बेची जा सके और पीड़ित निवेशकों को पैसा लौटाया जा सके। इससे पहले करीब 10 साल बाद चिटफंड में डूबी रकम वापस पाने के बाद लोगों के चेहरे खुशी से खिल गए। प्रशासन की ओर से आयोजित कार्यक्रम में रकम वापसी की खबर पाकर लोग बसों, निजी गाड़ियों और ज़्यादातर दो पहियों में ऑडिटोरियम पहुंचे। कार्यक्रम शुरू होने से पहले ही ऑडिटोरियम भर गया। जिन लोगों को कुर्सी नहीं मिली वो बाहर परिसर में ही बैठ गए। कार्यक्रम खत्म होने तक लोग वहीं डटे रहे।
इस दौरान सभी ने हाथ उठाकर अपनी खुशी का इजहार किया। मुख्यमंत्री की ओर से ऑनलाइन रकम ट्रांसफर का बटन क्लिक करने के बाद करीब दोपहर 3:30 बजे लोगों के मोबाइल पर जैसे जैसे रकम क्रेडिट होने के मैसेज आने लगे तो उनकी खुशी बढ़ती गई। बुजुर्गों के साथ आए रिश्तेदारों ने गले लगाकर बताया कि उनके खाते में रकम जमा हो गई है। देवयानी चिटफंड में निवेश करने वाले 16,200 लोगों ने आवेदन किया था। दोबारा ऑनलाइन आवेदन मंगाए गए तो 13,566 लोगों ने आवेदन किया। इसमें से 4,000 आवेदन दस्तावेज पेश नहीं करने के कारण रद्द कर दिए गए थे, जिसके बाद बाकी निवेशकों को करीब 10 साल बाद cm भूपेश बघेल सरकार के द्वारा उनके खाते में 4.14 करोड़ रुपए वापस कर दिए। तो दोस्तों, यह जो पैसा ट्रांसफ़र हुआ है ये देवयानी कंपनी के पीड़ित निवेशकों को वापस मिला है। यदि आपका पैसा भी इस कंपनी में फंसा हुआ था और आपको वह वापस मिला है तो आप इसके बारे में हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो में चिटफंड कंपनी से जुड़ी एक अहम जानकारी। आपको जानकारी अच्छी लगी है और खुशी हुई है तो वीडियो को कर दे एक लाइक। चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब, ताकि इसी प्रकार की चिटफंड कंपनियों से जुड़ी हर एक लेटेस्ट अपडेट आप सभी तक मिलती रहे। तो मिलते हैं जल्दी एक और नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।